दोस्तों, सेब के पौधे को कौन-कौन से न्यूट्रिएंट्स और कितने चाहिए होते हैं, किस वक्त पर हमें ये न्यूट्रिएंट देने चाहिए, इसके ऊपर आज हम बात करने वाले हैं। आप चाहे नेचुरल फार्मिंग कर रहे हो, आप ORGANICFARMING कर रहे हो या फिर आप कन्वेंशनल फार्मिंग कर रहे हो, तीनों तरीकों में या फिर इसके अलावा कोई और तरीका आप और तरीके से आप बागवानी कर रहे हो, सभी तरीकों में पौधे को जिन न्यूट्रिएंट्स की रिक्वायरमेंट होती है, जिन न्यूट्रिएंट्स की आवश्यकता जितनी मात्रा में होती है, वो न्यूट्रिएंट तो पौधे को मिलने ही चाहिए। ये अलग बात है कि आप किस सोर्स से वो न्यूट्रिएंट पौधे को दे रहे हो। सोर्सेज जो हैं वो अलग-अलग हो सकते हैं। नेचुरल फार्मिंग में भी जितने न्यूट्रिएंट्स पौधे को चाहिए उतने न्यूट्रिएंट्स पौधे को मुहैया करवाए जाते हैं और उसका सोर्स अलग है। इसी तरह से ORGANICFARMING में सोर्स अलग है और कन्वेंशनल फार्मिंग में सोर्सेज अलग है। तीनों में अगर हम अंतर कर, करें, तीनों में को अगर डिफ्रेंशिएट करें तो कन्वेंशनल फार्मिंग में जो सिंथेटिक फर्टिलाइजर्स यूज़ होते हैं वो हमारे पर्यावरण को नुकसान पहुंचाते हैं, ज़मीन को लंबे समय में ख़राब कर देते हैं और उसकी उपजाऊ क्षमता को कम कर देते हैं, क्योंकि ऑर्गेनिक मैटर ज़मीन का घटता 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 रहता है और जो सिंथेटिक फर्टिलाइज़र का जो रेजिड्यू है वो ज़मीन के अंदर मिट्टी के कणों को आपस में जोड़ने का काम करता है, अर्थात सीमेंट की तरह वो कार्य करता है। तो ऐसे में लंबे समय के लिए ज़मीन की उपजाऊ क्षमता को सिंथेटिक फर्टिलाइज़र्स कम करते हैं, लेकिन सिंथेटिक फर्टिलाइज़र से भी पौधों को न्यूट्रिएंट्स की बराबर आपूर्ति की जा सकती है और कई सालों से की जा रही है। वो करनी चाहिए नहीं करनी चाहिए कन्वेंशनल फार्मिंग, वो आपके आपके डिसीजन, आपके निर्णय, आपकी समझ बूझ के ऊपर निर्भर करता है। दूसरी बात हम करें ORGANICFARMING की, ORGANICFARMING में भी बहुत सारे ऐसे प्रोडक्ट मार्केट में हैं जिनसे आप ऑर्गेनिक, जिससे आप नाइट्रोजन या फिर दूसरे न्यूट्रिएंट्स की सप्लाई पौधे को पूरी तरह से निर्बाध दे सकते हैं, लेकिन उसमें जो प्रोडक्ट्स यूज़ होते हैं वो प्रोडक्ट सिंथेटिक फर्टिलाइजर्स के बनिस्बत थोड़ा कम नुकसानदायक पर्यावरण और धरती या मिट्टी के लिए होते हैं। और ORGANICFARMING में मिट्टी के ऑर्गेनिक मैटर को बढ़ाने के ऊपर भी बल दिया जाता है, इसीलिए ORGANICFARMING में मैन्योर का बहुत बड़ा रोल रहता है। तीसरी हो गई नेचुरल फार्मिंग। नेचुरल फार्मिंग में हम नेचुरल तरीके से ही पौधे को न्यूट्रिएंट्स सप्लाई करने का कार्य करते हैं, जिसमें हम जीवामृत को मूल रूप से लेते हैं। जीवामृत को करोड़ों करोड़ माइक्रोब्स का जामुन माना जाता है, जिसके अंदर करोड़ों करोड़ माइक्रोब्स होते हैं और ये माइक्रोब्स ही पौधे के लिए न्यूट्रिएंट्स का इंतजाम करते हैं। हालांकि सिंथेटिक फर्टिलाइजर्स को भी पौधे के लिए अवेलेबल फॉर्म में बनाने का काम, कन्वर्ट करने का काम ये माइक्रोब्स ही करते हैं। ठीक इसी तरह नेचुरल फार्मिंग में भी होता है और नेचुरल फार्मिंग में मिट्टी की उपजाऊ क्षमता को बरकरार रखने के ऊपर कार्य होता है। और रही बात कीटनाशक या फफूंदनाशी की, तो नेचुरल फार्मिंग या प्राकृतिक खेती में कीटनाशक और फफूंदनाशी के लिए भी नेचुरल प्रोडक्ट्स का ही प्रयोग किया जाता है, जैसे आग्नेयास्त्र, सौंठास्त्र, नीमास्त्र, ब्रह्मास्त्र ऐसे, और खट्टी छाछ का प्रयोग इस इन सब कार्यों के लिए किया जाता है। तो दोस्तों, सेब के पौधे को न्यूट्रिएंट्स कितने चाहिए, धरती के ऊपर टोटल कितने न्यूट्रिएंट्स है, धरती के ऊपर 108 तरह के न्यूट्रिएंट्स पाए जाते हैं। इनमें से पौधा जो है चौंसठ तरह के न्यूट्रिएंट्स अपटेक कर जाता है। ज़मीन से चौंसठ तरह के न्यूट्रिएंट पौधा अपटेक करता है, लेकिन चौंसठ में से केवल सत्रह ऐसे न्यूट्रिएंट्स हैं जो पौधे के लिए बहुत ज़रूरी है, जिनके बिना पौधे का काम नहीं चलता। पौधा मर सकता है, पौधा प्रोडक्टिविटी कम कर सकता है, पौधा स्ट्रेस में जा सकता है, पौधे में बीमारियां आ सकती है या फिर कीटों का आक्रमण ज़्यादा बढ़ सकता है। तो ऐसे जो हैं सत्रह न्यूट्रिएंट्स हैं और इन सत्रह न्यूट्रिएंट्स को पौधे को कितनी मात्रा में, कितनी आवश्यकता इन न्यूट्रिएंट्स की होती है, उस मात्रा के हिसाब से इनको दो भागों में बांटा जाता है। एक कैटेगरी जो है macro nutrients की है, जो अधिक मात्रा में पौधे को चाहिए होते हैं, और दूसरी कैटेगरी है micro nutrients की, जिन, जिनकी, जिनकी आवश्यकता पौधे को कम मात्रा में लगती है या कम मात्रा में पौधा जिनका प्रयोग करता है। तो macro nutrients की अगर हम बात करें तो macro nutrients में नाइट्रोजन, फास्फोरस, पोटाश, मैग्नीशियम और कैल्शियम को रखा गया है। हालांकि इसके अलावा पौधा ऑक्सीजन, हाइड्रोजन, क्लोरीन और सल्फर भी लेता है और बाकी के दूसरे और micro nutrients भी लेता है, जैसे iron, copper, molybdenum, boron, magnesium, manganese, ये सभी न्यूट्रिएंट्स भी पौधे को चाहिए होते हैं। लेकिन अधिक मात्रा में प्रयोग होने वाले न्यूट्रिएंट्स की अगर बात करें तो नाइट्रोजन, फास्फोरस, पोटाश, मैग्नीशियम और कैल्शियम, ये न्यूट्रिएंट पौधे को ज़्यादा मात्रा में चाहिए होते हैं। तो पौधे को macro nutrients में नाइट्रोजन, फास्फोरस और पोटाश, ये तीन जो है बाकी दूसरे न्यूट्रिएंट से भी और ज़्यादा चाहिए होते हैं। तो नाइट्रोजन जितनी पौधे को चाहिए उससे डबल पौधे को पोटाश चाहिए। सेब के मैच्योर पौधे को साल भर में 700 ग्राम नाइट्रोजन की आवश्यकता होती है। ये 700 ग्राम नाइट्रोजन पौधे को कहीं से भी मिल सकती है। अब इसको आप जो है एकदम से खाद के साथ कोरिलेट ना करें, सिंथेटिक फर्टिलाइजर के साथ कोरिलेट ना करें। अपने दिमाग में खाद का कट्टा यूरिया बारह बत्तीस सोलह, दस दस दस, पंद्रह पंद्रह पंद्रह, कैल्शियम नाइट्रेट, ये इसकी छवि दिमाग के पिछले हिस्से में ना बनाएं। जहां मैं नाइट्रोजन की बात कर रहा हूं तो वहां कट्टा खाद का जो है नहीं दिखना चाहिए सामने। नाइट्रोजन की बात कर रहे हैं तो नाइट्रोजन जो है गैसियस फॉर्म में हमारे वातावरण में अठहत्तर प्रतिशत है। तो ऐसे में हवा से भी नाइट्रोजन ज़मीन में फिक्स होती है और ये आज नहीं हजारों लाखों वर्षों से फिक्स होती आ रही है और ये नेचर, प्रकृति का नियम है, प्रकृति अपने आप ये काम करती है। तो 700 ग्राम नाइट्रोजन पौधे को चाहिए, वहीं पर इससे डबल जो है पोटाश चाहिए, यानी 1400 ग्राम पोटाश पूरी साल भर में पौधे को चाहिए होता है।
और इसके अलावा तीसरा जो माइक्रो न्यूट्रिएंट है वो है फास्फोरस, जो कि नाइट्रोजन से आधा चाहिए, यानी साढ़े तीन सौ ग्राम के लगभग पूरे साल भर में फास्फोरस की आवश्यकता पौधे को होती है। अब इनों ती, ती, इन तीनों न्यूट्रिएंट में फास्फोरस सबसे ज़्यादा इमोबिलाइज है। फास्फोरस जो है एक बार ज़मीन पे पड़ गया तो वो जहाँ का तहाँ पड़ा रहता है, वो इधर उधर मोबिलाइज नहीं होता है, वो इधर उधर नहीं जाता है, लीच नहीं होता है। आपके खेत से, आपकी ज़मीन की सॉइल से, टॉप सॉइल या सब सॉइल से ज़्यादा गहरा नहीं जाता है, पानी के साथ नीचे नहीं बहता है। और इसी तरह से पोटाश भी फास्फोरस की तरह इमोबिलाइज है और ये भी ज़्यादा इधर उधर घूमता नहीं, इधर उधर भागता नहीं, पानी के साथ नीचे बहता नहीं। लेकिन जो नाइट्रोजन है ये क्योंकि गैस है तो ये लीच आउट भी होता है, ये पानी के साथ दूसरे खेत में भी जा सकता है या फिर बह करके काफ़ी दूर तक भी पहुंच सकता है और ज़मीन में टॉप सॉइल से सब सॉइल और उससे नीचे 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 भी जा सकता है। और अंत में जब पूरी तरह से नाइट्रोजन रिलीज होता है तो ये जो है ऊपर क्लाइमेट में मिल जाता है, एटमॉस्फेयर में मिल जाता है। तो ऐसे इन तीनों न्यूट्रिएंट्स की पौधे को ज़्यादा मात्रा में आवश्यकता होती है। अब इन तीनों न्यूट्रिएंट की पौधे को जो आवश्यकता है वो हम अलग-अलग तरीके से पौधे को दे सकते हैं। सिंथेटिक फर्टिलाइजर्स, अगर हम कन्वेंशनल फार्मिंग करते हैं तो बाज़ार से हम खाद का कट्टा खरीदते हैं, उसके अंदर जो खाद क्रिस्टल फॉर्म में है, फ्लेक फॉर्म में है या फिर ग्रेनुलर फॉर्म में है या फिर पाउडर फॉर्म में है या फिर लिक्विड फॉर्म में है, इन सभी प्रारूपों के हिसाब से या जिस भी प्रारूप में आपको ये मिलती है, जिस भी फॉर्म में आपको मिलती है, उस फॉर्म से आप पौधे को ये न्यूट्रेंट देते हैं, ये नाइट्रोजन देते हैं। लेकिन कितना देना है, पूरी साल भर में 700 ग्राम की आवश्यकता पौधे को होती है। एक स्वस्थ प्लांट को अगर एक उसने एक क्वालिटी क्रॉप अगर उसने देनी है तो। लेकिन मैं देखता हूं बागवान भाई नाइट्रोजन की बातें बहुत ज़्यादा करते हैं, नाइट्रोजन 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 चारों तरफ। मुझे ये लगता है कि एक किसान, एक बागवान होने के नाते मुझे ये लगता है कि बागवान भाइयों के दिमाग में नाइट्रोजन ज़्यादा तरह से ठूसा गया है और ये एक, एक साजिश के तहत बोले हैं या एक प्लानिंग के तहत कहें, पिछले 30-40 सालों में लोगों के दिमाग के अंदर नाइट्रोजन ही बिठाया गया, जबकि नाइट्रोजन तो केवल 700 ग्राम लग रहा है, पोटाश 1400 ग्राम लग रहा है। पोटाश की बातें बागवान भाई नहीं करते हैं। तो ऐसे में केवल नाइट्रोजन की बातें करना बेमानी होगा और ऊपर से नाइट्रोजन जबकि एटमॉस्फेयर में भी इतनी ज़्यादा है जो कि पौधे के लिए बहुत अधिक है और लाखों करोड़ पौधों को यहीं से ही नाइट्रोजन मिलती है। तो मैं नाइट्रोजन ना देने के पक्ष में नहीं हूं, बल्कि मैं तो खाली ये चाहता हूं कि आप इस बात को समझें कि 700 ग्राम नाइट्रोजन अगर पौधे को मिल रही है तो 1400 ग्राम, 1400 ग्राम पोटाश आप जिसकी बात तक नहीं करते हैं, तो वो 1400 ग्राम पोटाश भी पौधे को अनवरत मिलती आ रही है, आगे भी मिलती रहेगी। तो आप चाहे कन्वेंशनल फार्मिंग कर रहे हो, ऑर्गेनिक फार्मिंग कर रहे हो या फिर नेचुरल फार्मिंग कर रहे हो, ये सारे न्यूट्रिएंट्स पौधे को अवेलेबल करवाना, सोर्सेज अलग-अलग हो सकते हैं। और इस तरह से एक चीज़ ज़रूर है दोस्तों कि जब नाइट्रोजन एक्सेस होता है तो पौधा प्रोडक्टिविटी से हट जाता है, पौधा पौधा रिप्रोडक्टिव ग्रोथ नहीं कर पाता है। तो ऐसे में आपको जो है रिप्रोडक्टिव ग्रोथ भी पौधे के ऊपर लानी होती है, पौधे को फ्रूटिंग के ऊपर लाना होता है, जिसके लिए न्यूट्रिएंट नाइट्रोजन को आपको थोड़ा कम करना होता है, वो एक्सेस नहीं होनी चाहिए। तो दोस्तों आज इस वीडियो में फ़िलहाल इतना ही। इससे ज़्यादा डिटेल्ड नॉलेज जानने के लिए, विस्तार में इसकी जानकारी के लिए आप हमारी app free of cost KHETYARI आज ही डाउनलोड कर सकते हैं। गूगल प्ले स्टोर में जाएं और टाइप करें KHETYARI और अभी अपने फ़ोन में डाउनलोड करें और हज़ारों बागवान भाइयों के साथ आप भी डिटेल में आधुनिक बागवानी सीखना आज से ही शुरू करें और अपने बगीचे का डॉक्टर खुद बने। तो मिलते हैं आपको अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।